नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का Kyaan academy में स्वागत है। दोस्तों, हम आज की क्लास में डिस्कस करेंगे reasoning के अंदर एक न्यू टॉपिक को जिसका नाम है Series. क्या है फ्रेंड्स? Series यानी कि श्रृंखला। और जब हम बात करते हैं इस टॉपिक की तो जो ये टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग है, साथ में किसी भी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। तो आइए ज़्यादा टाइम को वेस्ट ना करते हुए बढ़ते हम अपने सेशन की ओर। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि अभी मैंने आप लोगों को बताया कि हम आज की क्लास में स्टार्ट करने जा रहे हैं एक न्यू टॉपिक Series को। और जब हम बात करते हैं Series टॉपिक की तो इसको हम बेसिकली टू पार्ट्स में डिवाइड कर कर पढ़ते हैं, जिसमें इसका पहला पार्ट होगा वर्बल का और दूसरा पार्ट होगा नॉन वर्बल का। जब हम बात करते हैं यहाँ पर वर्बल की, तो वर्बल का मतलब ही होता है लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन। क्या होता है? लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन, यानी भाषाओं पर आधारित प्रश्न। फ्रेंड्स देखिए, जो Series टॉपिक है इसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर कर पढ़ेंगे, पहला वर्बल और दूसरा नॉन वर्बल। तो जब हम बात करते हैं वर्बल की, तो वर्बल के अंदर वो सभी क्वेश्चंस आते हैं जो कि भाषा पर आधारित होते हैं, यानी जिनके अंदर लैंग्वेज दी गई होती है। यदि मैं यही बात करूं नॉन वर्बल की, तो नॉन वर्बल का मतलब होता है नॉन लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन, यानी जिनके अंदर आप लोगों को लैंग्वेज नहीं दी गई होगी, जिनके अंदर आप लोगों को लैंग्वेज नहीं दी गई होगी। अब यहां पर आप थोड़ा सा सोचें, जब आप लोगों को लैंग्वेज नहीं दी गई है तो इसका क्या मतलब है? इसका सिंपल सा ये मतलब है कि वो जो क्वेश्चंस होंगे ना आप लोगों के, वो किस पर बेस होंगे? फिगर पर बेस होंगे। किस पर होंगे? फिगर पर बेस होंगे। और इसी कारण से नॉन वर्बल यानी नॉन वर्बल को फिगर बेस्ड क्वेश्चन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फिगर बेस्ड क्वेश्चन भी कहा जाता है। या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि इस टाइप के अंदर, इस टाइप के अंदर आप लोगों को फिगर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिन्हें कि हम आगे चलकर चर्चा में लाएंगे। अब देखें, जब हम बात करते हैं वर्बल की, तो इसे आगे जाकर हम टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, यानी टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं, जिसका पहला टाइप होगा लेटर बेस्ड Series का और दूसरा टाइप होता है नंबर बेस्ड Series का। पहला होता है लेटर बेस्ड Series का और दूसरा होता है नंबर बेस्ड Series का। और आगे चलकर लेटर बेस्ड Series को भी हम तीन टाइप्स में डिवाइड कर कर पढ़ेंगे, जिसमें इसका पहला टाइप होगा capital letter बेस्ड क्वेश्चन, दूसरा टाइप होगा वर्ड बेस्ड क्वेश्चन और तीसरा टाइप होगा स्मॉल लेटर बेस्ड क्वेश्चन। यही अगर मैं बात करूं नंबर बेस्ड Series की, तो इसको हम टू टाइप्स में डिवाइड कर कर पढ़ेंगे, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे यानी फर्स्ट टाइप में missingnumberseries की और दूसरे टाइप में हम बात करेंगे oddoneoutseries की। किसकी? oddoneoutseries की। अब देखिए फ्रेंड्स, अभी तक मैंने आप लोगों को क्या बताया, इससे आप लोग जल्दी से एक बार और सुने। मैंने कहा कि आज हम एक न्यू टॉपिक को स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है सीरीज। क्या है? सीरीज। सीरीज यानी कि श्रृंखला। और इसको हम दो टाइप्स यानी दो पार्ट्स में डिवाइड कर कर पढ़ेंगे, जिसमें पहला टाइप होगा वर्बल यानी वर्बल और दूसरा नॉन वर्बल। अगर मैं यहाँ पर वर्बल की बात करूं तो वर्बल का मतलब ही होता है लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन यानी भाषा पर आधारित प्रश्न। यदि मैं यहाँ पर बात करूं नॉन वर्बल की, तो नॉन वर्बल का मतलब होता है नॉन लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन यानी भाषा पर आधारित प्रश्न नहीं। तो एक बात बताइए, जो भी क्वेश्चन आप लोगों के नॉन लैंग्वेज वाले होंगे यानी भाषा पर आधारित नहीं होंगे, उन्हें ही कहा जाता है फिगर बेस्ड क्वेश्चन भी। यानी नॉन वर्बल के अंदर हम जब बात करेंगे तो फिगर वाले क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। यही फिर मैंने आप लोगों को बताया कि वर्बल को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर पढ़ेंगे, एक तो लेटर बेस्ड सीरीज और दूसरा नंबर बेस्ड सीरीज। और आगे चलकर लेटर बेस्ड सीरीज के हम तीन टाइप्स कर देते हैं, यानी इसको भी हम तीन टाइप्स में पढ़ते हैं, कैपिटल, वर्ड और स्मॉल। ठीक इसी प्रकार से नंबर बेस्ड सीरीज को भी हम दो पार्ट्स में पढ़ेंगे, एक तो missingnumberseries और दूसरा oddoneoutseries को। तो आइए सबसे पहले आप सब लोग हेडिंग दें लेटर बेस्ड सीरीज की। किसकी? लेटर बेस्ड सीरीज की, ताकि आप लोगों को ये पता चले कि इस टाइप के अंदर आप लोगों से किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप सभी लोग हेडिंग दें लेटर बेस्ड सीरीज की। तो देखें, देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी लोग हेडिंग दें लेटर बेस्ड सीरीज की, लेटर बेस्ड सीरीज की। और इसमें आप सभी लोग टाइप वन लिखें, capital letter based question, capital letter based question, capital letter based question. अब देखिए फ्रेंड्स, जब हम बात करते हैं capital letter बेस्ड क्वेश्चन की, तो इस टाइप को डिस्कस करने से पहले इसके कुछ बेसिक कंसेप्ट्स हैं जिनके बारे में आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए। जैसे यदि मैं यहाँ पर आप लोगों को बताऊं तो सबसे पहले, सबसे पहले नंबर पर आप लोगों को पता होना चाहिए real position of letters, real position of letters, real position ऑफ लेटर्स, यानी अक्षरों का वास्तविक क्रम आप लोगों को पता होना चाहिए। तो जब हम बात करते हैं अक्षरों के वास्तविक क्रम की, तो इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि जब आप ए बी सी डी यानी लेफ्ट टू राइट जाते हुए एक्स वाई जेड इस प्रकार से जेड तक काउंटिंग करते हैं, जब आप ए बी सी डी इस प्रकार से लेफ्ट टू राइट जाते हुए एक्स वाई जेड यानी जेड तक काउंट करते हैं, तो यहां पर आप लोग क्या देखते हैं कि ए आप लोगों का आता है पहले स्थान पर, और पहले स्थान पर आने के कारण इसको आप लोग नंबर दे देते हैं वन। ठीक इसी प्रकार से बी आता है दूसरे स्थान पर, और दूसरे स्थान पर आने के कारण आप लोग इसे रैंक दे देते हैं टू। ठीक इसी प्रकार से सी को तीन, डी को चार, एक्स को ट्वेंटी फोर, वाई को ट्वेंटी फाइव और जेड को ट्वेंटी सिक्स। और आप सभी लोग जानते हैं कि इंग्लिश अल्फाबेट के अंदर टोटल नंबर ऑफ जो लेटर्स होते हैं वो कितने होते हैं, ट्वेंटी सिक्स। तो इस प्रकार से जेड को क्या दे दिया, ट्वेंटी सिक्स। तो आप लोगों ने जो ये नंबरिंग दी है, आप लोगों ने जो ये नंबरिंग दी है वन टू थ्री फोर से जाते हुए ट्वेंटी सिक्स तक, यही इन लेटर्स के रियल पोजीशन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? यही नंबर इन लेटर्स के रियल पोजीशन कहलाते हैं। अब यहां पर बात यह आती है कि हम इनके रियल नंबर को याद कैसे करें, तो इसके लिए एक छोटा सा वर्ड है सिफ्लोरक्स, C F I L O R U X. यदि आप इस वर्ड को याद रख लेते हो, यदि आप इस वर्ड को याद कर लेते हो, तो इस वर्ड के माध्यम से आप लोग ए टू जेड तक के, ए टू जेड तक के सभी रियल नंबर्स को याद कर सकते हो। क्यों? क्योंकि देखिए सी आता है थ्री पर, एफ आता है सिक्स पर, आई आता है नाइन पर, एल आता है ट्वेल्व पर, ओ आता है फिफ्टीन पर, आर आता है एटीन पर, यू आता है ट्वेंटी वन पर और एक्स आता है आप लोगों का ट्वेंटी फोर पर। तो आपने यहाँ पर ये देखा कि जो आप लोगों का ये वर्ड है ना सिफ्लोरक्स, जो ये वर्ड है सिफ्लोरक्स, ये थ्री के मल्टीपल्स में आ रहा है। किस में आ रहा है? ये वर्ड थ्री के मल्टीपल्स में आ रहा है और थ्री के मल्टीपल्स में आने के कारण इस वर्ड को या इस वर्ड के नंबर्स को याद रखना हमारे लिए क्या हो जाता है, इजी हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे किसी व्यक्ति ने आपसे कहा कि आर का रियल पोजीशन क्या होगा, यानी आर किस नंबर पर आता है, तो देखिए C F I L O R, C F I L O R. तो आपने क्या देखा, one two three four five six, यानी सिक्स नंबर पर आ रहा है और सभी में थ्री थ्री का गैप होगा। क्यों? क्योंकि सभी थ्री के मल्टीपल्स में आ रहे हैं। तो three into six that will be eighteen. तो इस प्रकार से आर कहां पर आएगा, एटीन नंबर पर आएगा। कहां आएगा, एटीन नंबर पर आएगा। अब मान लो किसी व्यक्ति ने आपसे यह पूछा कि बताएं एस का रियल नंबर क्या होगा। तो देखिए इसमें तो कहीं एस आ नहीं रहा, लेकिन फिर भी आप बता दोगे, यहाँ पर आप लोगों को ए टू जेड तक पूरा अच्छे से भली भांति याद होगा। तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि जो एस वर्ड है, जो एस लेटर है, ये आखिर किस लेटर के आसपास में आता है, यानी किस लेटर के पहले आता है या फिर किस लेटर के बाद में आता है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। तो देखिए P Q R S, P Q R S, P Q R S, यानी जो एस है आर के तुरंत बाद आ रहा है। देखिए पी क्यू आर एस, तो आर के तुरंत बाद आ रहा है, और आप लोग जानते हैं आर आता है 18 नंबर पर, इसके तुरंत बाद आता है एस, यानी एस का रियल नंबर क्या हो जाएगा, 19 हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल किसी व्यक्ति ने आपसे कहा कि के का रियल नंबर क्या होगा, के का रियल नंबर क्या होगा, तो देखिए C F I L, C F I L, और आप लोग जानते हैं जे के एल, देख, देखो ध्यान से देखना, J K L, J K L, यानी एल सिफ्लोरक्स के अंदर एल आता है 12वें नंबर पर, और एल से जस्ट पहले आ रहा है आप लोगों का के। तो इस प्रकार से एक हम सेपरेट कर देंगे, 12 में से जब एक सेपरेट करेंगे तो कितना आएगा 11। तो इसका ये मतलब है कि के आप लोगों का किस नंबर पर आएगा, 11वें नंबर पर आएगा। तो इस प्रकार से आप सभी लोग ए टू जेड तक के रियल पोजीशन को याद कर सकते हैं। अब देखिए दूसरे नंबर पर आप लोगों को यह पता होना चाहिए कि इनका रिवर्स पोजीशन क्या होगा, यानी reverse position of alphabet, reverse position of alphabet. तो ध्यान दें, दूसरे नंबर पर आप लोगों को यह पता होना चाहिए रिवर्स पोजीशन ऑफ लेटर्स क्या होते हैं, यानी अक्षरों के विपरीत क्रम आप लोगों को याद होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल देखिए अभी हमने यहां पर पढ़ा था ए बी सी डी, और इस प्रकार से जाते हुए कहां तक पढ़ा था, एक्स वाई जेड तक। तो आप लोग जानते हैं ये तो थे इनके रियल, यानी रियल नंबर्स याद करने के ट्रिक। लेकिन अब आपसे पूछा है रिवर्स, और रिवर्स का मतलब होता है विपरीत। तो जब हम विपरीत की बात करते हैं तो इसका सिंपल सा एक ही मतलब है कि अब हम इनकी काउंटिंग करेंगे इस प्रकार से, जेड वाई एक्स से जाते हुए सी बी ए, और जब हम इस प्रकार से इनकी काउंटिंग करते हैं तो जेड आता है आप लोगों का फर्स्ट नंबर पर, और फर्स्ट नंबर पर आने के कारण इसको हम रैंक दे देते हैं वन। क्या दे देते हैं, वन। ठीक इसी प्रकार से वाई को टू और एक्स को थ्री, और आगे चलकर सी को ट्वेंटी फोर, बी को ट्वेंटी फाइव और ए को ट्वेंटी सिक्स। अब देखिए बात यहां पर ही आती है कि देखिए जेड को वन दिया, वाई को टू दिया, एक्स को थ्री दिया। ठीक इसी प्रकार से ए को हमने क्या दिया, 26, और ये इनके कहलाएंगे रिवर्स पोजीशन। देखिए रिवर्स का मतलब होता है जब हम लेफ्ट टू राइट यानी रियल की बात करते हैं, रियल क्रम की बात करते हैं, तो यहाँ पर ए का आता है वन, बी का आता है टू, सी का थ्री, डी का फोर, एक्स का ट्वेंटी फोर, वाई का ट्वेंटी फाइव और जेड का ट्वेंटी सिक्स। और जब हम इन्हें उल्टा कर देते हैं, जब हम इन्हें ही उल्टा कर देते हैं तो जेड का क्या बन जाता है, वन। जो ए का था वो किसका बन गया, जेड का। जो बी का था वो किसका बन गया, वाई का। तो ये क्या है, रिवर्स है। अब सिंपल सी बात यह है कि यहां पर यह पता करना होगा कि हम इनके रिवर्स पोजीशन को याद कैसे करेंगे। देखिए रियल पोजीशन को तो याद करना बहुत ही आसान था, सिफ्लोरक्स वर्ड के माध्यम से आप इनकी रियल पोजीशन को याद कर सकते हैं, लेकिन बात यहां पर यह आएगी कि इनके रिवर्स पोजीशन को याद कैसे करें। तो इसके लिए एक छोटी सी ट्रिक है, आपको क्या करना है, 27 में से 27 में से जिस भी नंबर का, जिस भी नंबर का आप लोगों से रिवर्स पोजीशन पूछा जाए, जिस भी लेटर का आप लोगों से रिवर्स पोजीशन पूछा जाए, उसके एक्चुअल पोजीशन ऑफ लेटर को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। Actual position of needed letter को सब्ट्रैक्ट कर दोगे। देखिए मैंने क्या कहा यहां पर और क्या है इसका मतलब। मैंने कहा कि मान लिया जाए आपसे किसी व्यक्ति ने पूछा कि बताएं के का रिवर्स पोजीशन क्या होगा। मान लो देखो अगर आपसे यहां पर पूछा जाता कि के का रियल पोजीशन क्या होगा, तो के का रियल पोजीशन तो होता है 11, लेकिन अब आपसे पूछा गया है कि जब हम इसकी काउंटिंग बैक साइड से करेंगे यानी रिवर्स करेंगे तो क्या पोजीशन होगी। तो इसके लिए ट्रिक आप लोगों को पता होना चाहिए। ट्रिक क्या है कि आपको क्या करना है, 27 में से 27 में से actual position of needed letter यानी जिस भी लेटर का, जिस भी लेटर का आप लोगों को रिवर्स पोजीशन निकालना हो, जिस भी लेटर का आप लोगों को रिवर्स पोजीशन निकालना हो, उस लेटर की रियल पोजीशन को सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो देखिए के का हमें क्या निकालना है, रिवर्स पोजीशन। तो रिवर्स पोजीशन निकालने के लिए के की जो रियल पोजीशन होगी ना उसे ही 27 में से सब्ट्रैक्ट कर देना। जब हम इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आएगा 16। तो इसका ये मतलब है कि अब रिवर्स पोजीशन क्या होगी, के की 16 होगी। क्या होगी, 16 होगी। फॉर एग्जाम्पल जैसे किसी व्यक्ति ने आपसे कहा कि बताएं ए का, ए का रिवर्स पोजीशन क्या होगा, बताएं ए का रिवर्स पोजीशन क्या होगा। तो देखिए 27 में से आप लोगों को सेपरेट करना है ए की रियल पोजीशन को। तो देखिए ए की जो रियल पोजीशन है वो क्या है, ए की रियल पोजीशन है वन, और जब आप इसको सेपरेट करोगे तो क्या आएगा 26, और जो ये 26 आया है ना, ये क्या कहलाएगी अब, ए की रिवर्स पोजीशन कहलाएगी। तो देखिए ए की रिवर्स पोजीशन क्या है, 26 ही तो है। फॉर एग्जाम्पल किसी व्यक्ति ने आपसे कहा कि जेड का, जेड का रिवर्स पोजीशन क्या होगा, जेड का रिवर्स यानी जेड का विपरीत क्रम क्या होगा। तो देखिए 27 में से आप लोगों को जिस भी लेटर का, जिस भी लेटर का रिवर्स पोजीशन निकालने को कहा गया है उसके रियल पोजीशन को घटा दोगे। तो देखिए 27 में से आपसे पूछा गया था जेड का, तो जेड की रियल पोजीशन क्या है 26, और जब आप 27 में से 26 को सेपरेट करोगे तो क्या आएगा 1, और ये आपकी क्या कहलाएगी, जेड की रिवर्स पोजीशन कहलाएगी। तो देखिए यहां पर भी जेड की रिवर्स पोजीशन क्या है, 1 ही है। तो इस प्रकार से आप लोग इन सभी लेटर्स के रिवर्स पोजीशन को निकाल सकते हैं। अब आप लोगों को यहां पर तीसरे नंबर पर पता होना चाहिए अपोजिट पेयर ऑफ लेटर्स, अक्षरों का विपरीत युग्म, अक्षरों का विपरीत युग्म अब आप लोगों को यहां पर पता होना चाहिए। तो देखिए तीसरे नंबर पर जो बात आप लोगों को याद रखनी है वो है opposite pair of letter, opposite pair of letter यानी अक्षरों का विपरीत युग्म। अब अक्षरों के विपरीत युग्म से क्या मतलब है, इसका ये मतलब है जैसे अगर मैं यहाँ पर बात करूं ए टू जेड की यानी ए जेड की, तो ये दोनों जो लेटर्स है ना एक दूसरे के क्या होंगे, अपोजिट होंगे। क्या होंगे, अपोजिट होंगे। ठीक इसी प्रकार से अगर मैं बात करूं बी वाई की, तो ये भी क्या होंगे, एक दूसरे के अपोजिट होंगे। सी एक्स की बात करूं तो ये भी एक दूसरे के अपोजिट होंगे। डी डब्ल्यू की बात करूं तो ये भी एक दूसरे के क्या होंगे, अपोजिट होंगे। और इसी प्रकार से आगे के जो लेटर्स होंगे वो भी अपोजिट होंगे। अब बात यहां पर ही आती है कि हम इन्हें कैसे याद करें कि ए का अपोजिट जेड होगा, बी का अपोजिट वाई होगा, सी का अपोजिट एक्स होगा और डी का अपोजिट डब्ल्यू होगा। तो इसके लिए दो छोटी सी ट्रिक है। एक तो ये कि आप लोग क्या करें, इन्हें इनके नाम से याद करें, जैसे कुछ भी बनाकर। देखो ए टू जेड की अगर मैं बात करूं तो आप बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं A to Z, A to Z, A to Z. तो इस प्रकार से ए और जेड क्या होते हैं, हमेशा एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। अगर मैं बात करूं बी वाई की, तो देखिए आप डेली लाइफ में अपने फ्रेंड्स को, अपनी रिलेटिव्स में एक वर्ड यूज करते हैं जब वो कहीं जा रहे होते हैं, बाय। क्या यूज करते हो, बाय। तो बी वाई के माध्यम से आप लोग इसके अपोजिट पेयर को याद कर सकते हो। तीसरा सी एक्स यानी कि Chennai express, D W, D W यानी कि दूध वाला। और इसी प्रकार से अगर मैं बात करूं आगे तो देखिए E V event, F U father uncle, F के बाद आता है जी टी बोले तो grand trunk road, grand trunk के बाद H S high school या फिर हनी सिंह के माध्यम से आप लोग इसको याद कर सकते हैं। I R Indian railway, J Q Jaipur की क्वीन, के पी काला पानी। अगर मैं बात करूं एल की तो एल ओ लव के माध्यम से आप लोग इसके अपोजिट पेयर को याद कर सकते हो। और जो बच गए आप लोगों के लास्ट यानी एम और एन एक दूसरे के क्या होंगे, अपोजिट होंगे। तो देखिए कैसे बताया मैंने, ए टू जेड आप बचपन से बोलते आते हैं, बी बाई यानी बाय हरदम बोलते हैं, चेन्नई एक्सप्रेस, दूध वाला, event, father uncle, grand trunk, Honey Singh, Indian railway, Jaipur की क्वीन, काला पानी, लव और एम एन। इस प्रकार से आप लोग इनके अपोजिट पेयर को याद कर सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को ये कहूंगा कि इस तरीके से भी आप लोग याद ना करें, क्योंकि इससे भी आसान एक और ट्रिक है। देखिए जब मैं बात करता हूं इनकी तो देखिए ए आता है आप लोगों का फर्स्ट नंबर पर, जेड आता है 26 पर, बी आता है 2 पर, वाई आता है 25 पर, सी आता है 3 पर, एक्स आता है 24 पर, डी आता है फोर्थ पर और डब्ल्यू आता है आप लोगों का 23 पर। तो जब इन्हें आप ऐड करते हैं, जब आप इनके नंबर्स को ऐड करते हैं यानी जो इनकी रियल पोजीशन है उनको आपस में ऐड करते हैं, तो देखिए आपको क्या मिलता है। 26 plus 1 27, 25 plus 2 that will be 27, 24 plus 3 that will be 27 और 23 प्लस 4 ये भी 27। तो यहां से आप लोगों ने लॉजिक देखा कि जब हम इनके नंबर्स को ऐड करते हैं तो सभी का एक कॉमन ऐड आता है, यानी सभी का एक कॉमन सम आता है 27, 27, 27 और 27। तो इसके माध्यम से आप लोग ये अंदाजा लगा सकते हैं कि जिन भी, जिन भी दो लेटर्स का सम, जिन भी दो लेटर्स का सम 27 हो जाए, जिन भी दो लेटर्स का सम 27 हो जाए, तो इसका ये मतलब है कि वे दोनों हमेशा क्या होंगे, एक दूसरे के अपोजिट माने जाएंगे। तो सिंपल सा यही है कि देखिए अपोजिट पेयर के लिए क्या होता है कि जब किन्हीं भी दो लेटर्स का सम, जब किन्हीं भी दो लेटर्स का सम 27 हो जाए, जब किन्हीं भी दो लेटर्स का सम 27 हो जाए, तो इसका ये मतलब होता है कि वे हमेशा क्या होंगे, एक दूसरे के अपोजिट होंगे। क्या होंगे, अपोजिट होंगे। अब देखिए जैसे फॉर एग्जांपल किसी ने आपसे कहा कि बताइए टी का अपोजिट क्या होगा, बताइए टी का अपोजिट क्या होगा। तो देखिए आप लोग जानते हैं टी आता है आप लोगों का 20 नंबर पर, किस नंबर पर, 20 नंबर पर। और आप लोग ये भी जानते हैं कि अपोजिट बनाने के लिए, अपोजिट बनाने के लिए आप लोगों को क्या चाहिए होता है, 27 का सम चाहिए होता है। आपके पास 20 है तो इसमें कितना और ऐड किया जाए, इसके अंदर कितना और ऐड किया जाए कि इसका सम 27 हो जाए। तो जब हम 20 में 7 को ऐड कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, 27। और 7 का मतलब क्या होता है, इंग्लिश अल्फाबेट के अंदर जी। तो इस प्रकार से जी टी जो है आप लोगों के क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के अपोजिट हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के अपोजिट हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल किसी ने आपसे कहा कि बताइए एम का अपोजिट क्या होगा, एम का अपोजिट क्या होगा। तो देखिए जो एम है आप लोगों का आता है थर्टीन नंबर पर, और आप लोग ये जानते हैं कि अपोजिट पेयर बनाने के लिए इनका सम कितना होना चाहिए, ट्वेंटी सेवन होना चाहिए। तो देखिए इस एम में मैं क्या ऐड करूं, इस एम के अंदर मैं क्या ऐड करूं ताकि इनका जो सम है वो कितना हो जाए, ट्वेंटी सेवन हो जाए। यदि मैं इस एम में फोर्टीन को ऐड कर देता हूं तो इनका सम कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन, और फोर्टीन का मतलब होता है इंग्लिश अल्फाबेट में एन। तो इस प्रकार से एम एन एक दूसरे के क्या होंगे, अपोजिट होंगे। तो इस प्रकार से आप सब लोग इनके अपोजिट पेयर को याद कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मेरा सिंपल सा कहने का ये मतलब था, जो भी अभी मैंने आप लोगों को ये तीन पॉइंट्स बताए, जो ये तीन पॉइंट्स बताए, पहला रियल पोजीशन ऑफ लेटर, दूसरा रिवर्स पोजीशन ऑफ लेटर और तीसरा अपोजिट पेयर ऑफ लेटर, आप लोगों को भली भांति तरीके से नहीं, बहुत ही अच्छी तरीके से पता होने चाहिए। और जब आप लोगों को ये सभी बातें पता होगी तो आप किसी भी टाइप के अंदर जहां पर इनकी की जरूरत पड़ती है उनके क्वेश्चंस को बड़ी इजीली तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अब आइए हम बढ़ते हैं इसके क्वेश्चंस की ओर और देखेंगे कि इस टाइप वन के अंदर आप लोगों से किस किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जैसे एक क्वेश्चन आप लोगों के सामने लिखा हुआ है A B E J Q, और आप लोगों को बताना है कि what will next, यानी नेक्स्ट नंबर पर कौन सा लेटर आएगा, नेक्स्ट नंबर पर कौन सा लेटर आएगा। तो देखिए मैं आप लोगों को यहां पर क्लियर कर दूं, सबसे पहले आप लोगों को यहां पर एक बात पता होना चाहिए कि जब भी आप, जब भी आप इंग्लिश अल्फाबेट से रिलेटेड, जब भी आप इंग्लिश अल्फाबेट से रिलेटेड क्वेश्चन कर रहे हो, जब भी आप इंग्लिश अल्फाबेट से रिलेटेड क्वेश्चन कर रहे हो तो कोशिश करें कि आप उन क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले उन्हें उनके ऊपर रियल वैल्यूज को बिठा दें, यानी उनके ऊपर उनकी जो रियल वैल्यूज है ना उनको बिठा दें। सिंपल सा कहने का ही मतलब है कि जब भी आप इंग्लिश अल्फाबेट से रिलेटेड क्वेश्चन को कर रहे हो तो उस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप लोग क्या करें कि उन्हें उनके रियल नंबर दे दें। जैसे आप लोग जानते हैं कि ए आता है वन नंबर पर, बी आता है टू नंबर पर, ई आता है फाइव नंबर पर, जे आता है टेन नंबर पर और क्यू आता है सेवनटीन नंबर पर। तो अब आप लोगों को यहाँ पर यह देखना है कि इस वन से टू कैसे बनाया जा सकता है, यानी इस वन से टू तक कैसे पहुंचा जाए। अब आप लोगों को इन बातों पर ध्यान देना है। तो देखिए इस वन से, इस वन से टू पर जाने के लिए, इस वन से टू पर जाने के लिए मुझे क्या करना होगा? प्लस वन करना होगा। इस टू से फाइव पर जाने के लिए मुझे क्या करना होगा? प्लस थ्री करना होगा। इस फाइव से टेन पर जाने के लिए मुझे क्या करना होगा? प्लस फाइव करना होगा। और इस फाइव से सेवनटीन पर जाने के लिए मुझे क्या करना होगा? सेवन करना होगा। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि मैंने प्लस ही क्यों किया, कुछ और भी तो कर सकता था, जैसे टू टू जा फोर प्लस वन फाइव, दो से पांच पर जाने के लिए मैं ये भी तो कर सकता था टू टू जा फोर प्लस वन। लेकिन मैं आप लोगों को आगे चलकर जब missingnumberseries पढ़ाऊंगा वहां पर यह बताऊंगा कि मैंने ऐसा क्यों नहीं किया। देखिए होता क्या है, जब हमने यहाँ पर नंबर्स को देखा one two five ten seventeen, तो हमने यहाँ पर यह पाया कि इन नंबर्स के अंदर, इन सभी नंबर्स के अंदर ज़्यादा गैप नहीं है, इन सभी नंबर्स के अंदर में ज़्यादा गैप नहीं है। और जब नंबर्स के अंदर में ज़्यादा गैप ना हो तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, या तो उन नंबर्स में ऐड करते हैं या फिर उन नंबर्स के अंदर में क्या करते हैं, सब्ट्रैक्शन करते हैं। जब भी नंबर्स के अंदर में ज़्यादा गैप हो, जब भी नंबर्स के अंदर में ज़्यादा गैप हो तो वहां पर हम क्या करते हैं, या तो मल्टीप्लाई करेंगे या फिर स्क्वायर क्यूब करेंगे। तो ये सभी बातें होती हैं आप लोगों की किसकी, missingnumberseries की। तो वहां पर मैं आप लोगों को इन सभी बातों या इन सभी रूल्स के बारे में बताऊंगा। बस आप लोग यहां पर थोड़ा सा इन सभी बातों को ध्यान से सुनते हुए चलें। तो देखिए मैंने कहा कि देखिए वन से टू पर जाने के plus one, plus three, plus five, plus seven. तो यहीं से आप लोगों को एक लॉजिक समझ में आ जाना चाहिए था, यहीं से आप लोगों को एक लॉजिक समझ में आ जाना चाहिए था कि देखिए इनमें जो नंबर्स ऐड किए जा रहे हैं ना, इनमें जो नंबर्स ऐड किए जा रहे हैं वो कौन से किए जा रहे हैं, ऑड नंबर। तो देखिए सबसे पहले वन को ऐड किया, फिर थ्री को, फिर फाइव को, फिर सेवन को, यानी वन थ्री फाइव सेवन। तो आप लोग जानते हैं अगला जो नंबर ऐड होगा वो कौन सा होगा, नाइन होगा। कौन सा होगा, नाइन होगा। और जब आप सेवनटीन में नाइन को ऐड करोगे तो आएगा ट्वेंटी सिक्स, और ट्वेंटी सिक्स का मतलब होता है यहां पर क्या आएगा, जेड आएगा। क्या आएगा, जेड आएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जेड होगा। क्या होगा, जेड होगा। आशा करता हूं कि आप लोगों को ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन को। देखें मैं आप लोगों को दस से बारह क्वेश्चंस कराऊंगा इस टाइप को समझने के लिए, ठीक है। तो अब आप लोग देखें नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है P U R T T dash V R X. देखिए आप लोगों के सामने क्वेश्चन लिखा हुआ है P U R T T question mark V R X. आपको ये बताना है कि इस जगह पर कौन सा लेटर आएगा। तो देखिए, मैंने आपसे कहा कि जब भी इस टाइप के क्वेश्चन हो तो उन्हें सॉल्व करने से पहले आप लोग क्या करें, इनके ऊपर इनके नंबर्स को बिठा दें। पी आता है सिक्सटीन नंबर पर, यू आता है ट्वेंटी वन नंबर पर, आर आता है एटीन नंबर पर, टी आता है ट्वेंटी नंबर पर, टी आता है ट्वेंटी नंबर पर, वी आता है ट्वेंटी टू नंबर पर, आर आता है एटीन नंबर पर और एक्स आता है आप लोगों का ट्वेंटी फोर नंबर पर। अब देखिए, जब आप इस सीरीज को देखते हैं तो आपने क्या पाया, sixteen, twenty one, eighteen, twenty, twenty, twenty two, eighteen और ट्वेंटी फोर। तो देखिए क्या देख पा रहे हैं कि देखो सिक्सटीन से ट्वेंटी वन हो गया, ट्वेंटी वन से एटीन हो गया। तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें, देखिए आपको क्या करना होता है, क्वेश्चन के प्रकार को समझना होता है। आपको क्या करना होता है, जो भी क्वेश्चंस दिए गए होते हैं उनके प्रकार को समझना होता है। जब आप उन क्वेश्चंस के प्रकार को समझ जाते हैं तो आप वहां पर उन क्वेश्चन से रिलेटेड जो अप्रोच होती है उसे लगाना शुरू कर देते हैं। और यहाँ पर मैं आप लोगों को इन सभी क्वेश्चंस की अप्रोच को ही बताने आया हूँ कि आप किस प्रकार से उन क्वेश्चन तक पहुंच सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने क्या देखा कि देखिए सिक्सटीन, ट्वेंटी वन, एटीन, तो यहाँ पर हम एक चीज देख पा रहे हैं, यानी एक लॉजिक को फाइंड कर पा रहे हैं कि देखो कभी तो नंबर बढ़ रहा है, कभी घट रहा है, कभी बढ़ रहा है, कभी घट रहा है, फिर देखो फिर बढ़ रहा है, फिर देखो घट रहा है, बढ़ रहा है। यानी हमने यहाँ पर एक बात देखी कि जो एक क्वेश्चन है ना, इसमें जो सीरीज चल रही है ना वो कौन सी चल रही है, उतार चढ़ाव की चल रही है, यानी कभी तो घट रहा है कभी तो बढ़ रहा है। यानी यहाँ पर जो सीरीज यूज की जा रही है वो है घटते बढ़ते क्रम की, मीन्स घटते बढ़ते क्रम की सीरीज को अपनाया गया है। तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन हो कि कभी वैल्यू घट रही हो कभी बढ़ रही हो, तो उस केस में आप लोग इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करें, फर्स्ट का रिलेशन यानी कि फर्स्ट लेटर का तो संबंध निकालें थर्ड लेटर से, थर्ड लेटर का संबंध निकालें फिफ्थ लेटर से, फिफ्थ लेटर का संबंध निकालें सेवंथ से, और सेवंथ लेटर का संबंध निकालें नाइन्थ लेटर से। यानी सिंपल सा कहने का ये मतलब है कि जब भी आपकी सीरीज उतार चढ़ाव वाली हो, जब भी आपकी सीरीज उतार चढ़ाव वाली हो तो वहां पर आप लोगों को किस तरीके से चलना है, ऑड वन के तरीके से चलना है, यानी ऑड नंबर्स को फॉलो करते हुए चलना है। फर्स्ट का रिलेशन देखोगे थर्ड से, थर्ड का रिलेशन देखोगे फिफ्थ से, फिफ्थ का रिलेशन देखोगे सेवंथ, सेवंथ का रिलेशन नाइन्थ। ठीक इसी प्रकार से सेकंड का रिलेशन आप लोग देखेंगे फोर्थ वाले से, फोर्थ का रिलेशन देखोगे सिक्स्थ वाले से, सिक्स्थ का रिलेशन देखोगे आप लोग एट्थ वाले से। तो देखिए सोलह से अठारह पर जाने के लिए प्लस टू, अठारह से बीस पर जाने के लिए प्लस टू, बीस से बाईस पर जाने के लिए प्लस टू और बाईस से चौबीस जाने के लिए प्लस टू। तो आपने क्या देखा कि सभी में क्या हो रहा है, plus two plus two plus two किया जा रहा है। ठीक इसी प्रकार से ये ट्वेंटी वन और ये है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी वन से ट्वेंटी पर जाने के लिए माइनस वन, इस ट्वेंटी से यहां पर जाने के लिए भी क्या करना होगा, माइनस वन। क्यों? क्योंकि देखिए यहां पर क्या हो रहा है, माइनस वन, तो जब हम यहां पर माइनस वन कर रहे हैं तो यहां पर भी क्या होगा, माइनस वन ही होगा। तो देखिए जब हम इस ट्वेंटी में से माइनस वन करेंगे तो क्या आएगा, नाइनटीन, और नाइनटीन का मतलब क्या होता है, एस। और देखिए अब ये कितना है, नाइनटीन, तो आगे भी क्या होना चाहिए, माइनस वन ही होना चाहिए। तो जब हम माइनस वन करेंगे तो देखो क्या आएगा, आर यानी कि एटीन। तो इस प्रकार से ये वेरीफाई भी हो गया। तो आपने क्या देखा, देखो ट्वेंटी वन से ट्वेंटी पर जाने के लिए माइनस वन हो रहा है, ट्वेंटी से जब हम आगे जाएंगे तो हम भी क्या करेंगे, माइनस वन ही करेंगे। तो जब हमने माइनस वन किया तो क्या आया, नाइनटीन यानी एस। और इसको वेरीफाई करने के लिए हमने आगे देखा कि जब यहां पर नाइनटीन है तो नेक्स्ट लेटर क्या होना चाहिए, एटीन वाला होना चाहिए, यानी आर होना चाहिए। तो देखो वहां पर आर भी दे रखा है। तो इस प्रकार से इसका क्या आंसर आएगा, एस आएगा। क्या आएगा, एस आएगा। देखेंगे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को। देखिए इसके अंदर जो भी क्वेश्चंस होते हैं बहुत इजी होते हैं, बस आप लोगों को थोड़ा सा धैर्य रखना होता है कि हम किस प्रकार से उस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। थोड़े से कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होते हैं जो कि हार्ड होते हैं, जिन्हें के भी मैं आप लोगों को एकदम अप्रोच के साथ में बताऊंगा कि किस प्रकार से आप लोग उस टाइप के क्वेश्चन को भी सॉल्व करोगे। वैसे देखा जाए तो ज़्यादा कठिन या ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन होते नहीं है। देखें नेक्स्ट एग्जाम्पल को। नेक्स्ट एग्जाम्पल मैं आप लोगों के सामने यहाँ पर लिख रहा हूँ, लिखा हुआ है R C T A V dash X और आई। एक तो ये क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन और लिखा आप लोग, X R dash I F D और सी। देखिए आप लोगों के सामने दो क्वेश्चंस लिखे हुए हैं, इनका आंसर देने की कोशिश करें। देखो जब भी इस टाइप के क्वेश्चन हो, एक ही बात को मैं हर बार इसलिए बोल रहा हूं ताकि आप लोगों के माइंड के अंदर मेरी बातें एकदम बैठ जाएं। तो देखिए सबसे पहले नंबर दे, आर आता है एटीन पर, फिर सी थ्री पर, T twenty, A five, V twenty two, X twenty four and then I nine. देखिए इसको twenty four, eighteen, nine, six, four and three. तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो देखिए इसमें क्या हो रहा है, हम देख पा रहे हैं एटीन, थ्री, ट्वेंटी फाइव। तो देखिए अठारह से तीन, फिर तीन से बीस, फिर पाँच, फिर बाईस। तो हमने यहाँ पर देखा कि जो सीरीज चल रही है वो कैसी चल रही है, उतार चढ़ाव वाली चल रही है। कैसी चल रही है? उतार चढ़ाव वाली सीरीज चल रही है। तो जब उतार चढ़ाव वाली सीरीज चल रही है तो मैंने आप लोगों को बताया कि वहां पर आप क्या करें, कंसेप्ट को यूज करें कि फर्स्ट का संबंध देखें, यानी फर्स्ट वाले लेटर का संबंध देखें थर्ड से, थर्ड वाले लेटर का संबंध देखें फिफ्थ से, फिफ्थ वाले लेटर का संबंध देखें सेवन्थ से। ठीक इसी प्रकार से सेकंड का संबंध देखें फोर्थ वाले से, फोर्थ वाले का संबंध देखें सिक्स्थ वाले से, और सिक्स्थ का संबंध देखें एट वाले से। तो देखिए जब हम 18 से 20 पर जाएंगे यानी आर से टी पर जाएंगे तो क्या करना पड़ेगा, प्लस टू। इस 20 से 22 पर जाने के लिए प्लस टू, इस 22 से 24 पर जाने के लिए प्लस टू। तो आपने देखा यहां पर क्या हो रहा है, plus two plus two plus two किया जा रहा है। अब देखो तीन है और ये पांच, तो तीन से पांच पर जाने के लिए प्लस टू, पांच से इस नंबर पर जाने के लिए हमें क्या करना होगा, जब यहां पर प्लस टू हो रहा है तो यहां पर भी क्या होगा, प्लस टू ही होगा। तो five plus two that will be seven, और सेवन का मतलब होता है जी। तो इस प्रकार से यहां पर क्या आएगा, जी आएगा। अब देखिए इसको आगे चेक करने के लिए सेवन में अगर हम टू ऐड करेंगे तो क्या आएगा, नाइन ही तो आएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर क्या लेटर होगा, जी ही होगा। तो इस प्रकार से इसका आंसर होगा जी। अब देखें इस क्वेश्चन को, लिखा हुआ है चौबीस अठारह डैश नौ छः चार तीन। तो यहाँ पर एक बात ध्यान दें, देखो एक तो नंबर्स पास पास के हैं, दूसरी बात ये किस में है, घटते हुए क्रम में। किस में है ये, घटते हुए क्रम में। तो देखिए चौबीस से अठारह पर जाने के लिए क्या करना होगा, माइनस सिक्स। अगर मैं बात करूं इनकी तो देखिए नाइन से सिक्स पर जाने के लिए माइनस थ्री, सिक्स से फोर पर जाने के लिए माइनस टू, फोर से थ्री पर जाने के लिए माइनस वन। तो यहाँ पर हमारे माइंड में एक लॉजिक आ रहा है कि इन्होंने सबसे पहले यहाँ पर तो सब्ट्रैक्ट क्या है, माइनस सिक्स, फिर देखना minus three minus two minus one, यानी इन्होंने घटाया है और वो भी घटते हुए क्रम में घटाया है। तो जब यहां पर इन्होंने माइनस सिक्स किया है तो यहां पर क्या होगा, माइनस फाइव होगा, और जब हम एटीन में से माइनस फाइव करेंगे तो आएगा थर्टीन, और थर्टीन का मतलब होता है एम। और आगे देखिए जब हम माइनस फोर करेंगे यानी थर्टीन में से माइनस फोर करेंगे तो क्या आएगा नाइन, और नाइन का क्या मतलब होता है आई। तो इस प्रकार से ये वेरीफाई भी हो गया, लेकिन हमारा आंसर क्या होगा, एम होगा। देखिए minus six, minus five, minus four, minus three, minus two और माइनस वन, इस प्रकार से हम इस टाइप के क्वेश्चन को करेंगे। देखेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन को। देखें देखिए क्वेश्चन में लिखा हुआ है D J D J question mark S V and X, और नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है यहां पर जिसमें लिखा हुआ है B O P D P N F Q L H R J, और आपको बताना है कि नेक्स्ट सीरीज क्या होगी, यानी what will next, आगे जो है क्या आएगा। तो देखिए सिंपल सा वही, सबसे पहले आप लोग क्या करें, इनके दें इनके रियल नंबर्स को। तो देखो डी आता है फोर्थ नंबर पर, जे आता है टेन पर, एस आता है नाइनटीन पर, वी आता है ट्वेंटी टू पर और एक्स आता है आप लोगों का ट्वेंटी फोर पर। तो देखिए जो आप लोगों को ये सीरीज दी गई है, कैसी सीरीज है, ये है आप लोगों की एक बढ़ते हुए क्रम में, किस में है, बढ़ते हुए क्रम में सीरीज है। तो देखें चार से दस पर जाने के लिए प्लस सिक्स, उन्नीस से बाईस पर जाने के लिए प्लस थ्री और बाईस से चौबीस पर जाने के लिए प्लस टू। क्या हो रहा है, प्लस टू हो रहा है। तो जब हम इस सीरीज को ध्यान से देखते हैं तो हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि देखो प्लस तो किया जा रहा है, यानी ऐड तो किया जा रहा है, लेकिन घटते क्रम में ऐड किया जा रहा है। यानी सबसे पहले छह ऐड किया, फिर देखना यहाँ तीन ऐड हो रहा है और यहाँ पर दो को ऐड किया जा रहा है। तो इसका ये मतलब है जब यहाँ पर छह ऐड हो रहा है यानी सिक्स को ऐड किया जा रहा है तो आगे कितना ऐड किया जाएगा, प्लस फाइव ऐड किया जाएगा, तभी जाकर ये सीरीज बन पाएगी। छः फिर पाँच ऐड होगा, फिर आगे चार ऐड होगा, फिर तीन और फिर दो। तो देखो टेन में जब हम फाइव को ऐड करेंगे कितना आएगा, फिफ्टीन, और फिफ्टीन का मतलब होता है ओ। अब देखो आगे अगर हम देखें फिफ्टीन, अगर मैं इस फिफ्टीन में फोर को ऐड करूं इस फिफ्टीन में, इस फोर को ऐड करूं तो देखो नाइनटीन आएगा कि नहीं, और हमें यहाँ पर दे भी रखा है। तो इस प्रकार से हमारा क्या आंसर होगा, ओ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ओ हो जाएगा। इस प्रकार से आप लोग इनके आंसर दोगे। अब देखिए लिखा हुआ है B O P, D P N, F Q N, H R J, और आपको बताना है नेक्स्ट सीरीज में क्या आएगा। तो देखें जब भी इस टाइप के क्वेश्चन हो तो इसमें आप लोग एक बात याद रखें कि फर्स्ट वाले का संबंध देखें आप लोग फर्स्ट वाले से, इसका संबंध देखें आप लोग इससे, और इसका संबंध देखें आप लोग इससे। मेरा सिंपल सा यहाँ पर कहने का ही मतलब है कि जब भी आप लोगों के क्वेश्चन इस टाइप के हों कि जिनके अंदर कुछ वर्ड्स दिए गए हों, तो ऐसे केस में आप क्या करें, जब आप इस वर्ड के फर्स्ट लेटर को देख रहे हो ना, तो इसका संबंध इस वर्ड के फर्स्ट लेटर से ही करें। ठीक इसी प्रकार से जब आप सिंपल सा ये भी कहा जा सकता है कि इस वर्ड के फर्स्ट लेटर को ले रहे हो तो इस वर्ड के फर्स्ट लेटर को लेना है, इसके फर्स्ट और इसके फर्स्ट। ठीक इसी प्रकार से यदि आप इस वर्ड के सेकंड लेटर की बात करते हो तो इसका संबंध हर वर्ड के सेकंड लेटर से ही करोगे। ठीक इसी प्रकार से जब आप फर्स्ट वर्ड के थर्ड लेटर की बात करते हैं तो इसका जो संबंध बताओगे, रिलेशन बताओगे, हर वर्ड के थर्ड लेटर से ही बताओगे। जैसे यहां पर दिया गया था बी, तो आप लोग जानते हैं, देखें टू फोर सिक्स एट, तो आपने यहां पर क्या देखा, बी से डी पर जाने के लिए प्लस टू, डी से एफ पर जाने के लिए प्लस टू, एफ से एच पर जाने के लिए प्लस टू। तो इसी प्रकार से जो नेक्स्ट वर्ड होगा यहाँ पर क्या होगा, प्लस टू, यानी eight plus two that will be ten, और टेन का मतलब होता है जे। तो यहाँ पर क्या होगा, जे होगा। अब देखें ओ को, तो देखो यहाँ पे ओ, ओ यानी फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन। तो देखिए फिफ्टीन है तो फिफ्टीन से पी पर जाने के लिए, यानी ओ से पी पर जाने के लिए प्लस वन किया जा रहा है, पी से क्यू पर जाने के लिए प्लस वन किया जा रहा है, और क्यू से आर पर जाने के लिए प्लस वन किया जा रहा है। तो इसी प्रकार से आगे भी क्या होगा, प्लस वन ही होगा। तो एटीन प्लस वन नाइनटीन, और नाइनटीन बोले तो एस। अब देखें थर्ड, पी आता है सिक्सटीन नंबर पर, एन आता है फोर्टीन नंबर पर, एल आता है ट्वेल्व नंबर पर, जे आता है टेन पर। तो यहां पर आप लोग क्या देख पा रहे हैं, देखो सिक्सटीन और ये है फोर्टीन, तो देखना ध्यान से, सिक्सटीन और ये है फोर्टीन, तो यहां पर क्या हो रहा है, माइनस टू हो रहा है। फोर्टीन से ट्वेल्व पर जाने के लिए माइनस टू, ट्वेल्व से टेन पर जाने के लिए माइनस टू, तो आगे भी क्या होगा, माइनस टू ही होगा। जब हम टेन में से टू को सब्ट्रैक्ट करेंगे आएगा एट, और एट का मतलब होता है एच। तो इस प्रकार से इसका क्या आंसर होगा, J S H, J S H इसका आंसर हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
देखिए फ्रेंड्स, जैसे आप लोगों के सामने क्वेश्चन लिखा हुआ है जे के एम पी टी और क्वेश्चन मार्क, और नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है X U R O L question mark. एक और क्वेश्चन लिखा हुआ है C F K R question mark. तो देखिए आप लोगों को इनके आंसर देने हैं। तो देखो सबसे पहले क्या करें आप लोग, इन्हें इनकी दें रियल पोजीशन, नहीं इनके ऊपर इनके रियल नंबर्स को बिठा दें। जैसे जे आता है टेन नंबर पर, के आता है इलेवन पर, एम आता है आप लोगों का थर्टीन पर, पी आता है सिक्सटीन पर, टी आता है ट्वेंटी पर। तो देखिए ten plus one eleven plus two plus three plus four, तो आपने क्या देखा, plus one plus two plus three plus four, तो आगे क्या होगा, प्लस फाइव होगा। Twenty plus five that will be twenty five, और ट्वेंटी फाइव का मतलब होता है वाई, तो यहाँ पर क्या आएगा, वाई आएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन को, X U R O L, तो देखो twenty four, twenty one, eighteen, fifteen, twelve, तो व्हाट विल नेक्स्ट. देखें ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी वन पर जाने के लिए क्या करना है, माइनस थ्री, ट्वेंटी वन से एटीन पर जाने के लिए माइनस थ्री, एटीन से फिफ्टीन पर जाने के लिए माइनस थ्री, फिफ्टीन से ट्वेल्व पर जाने के लिए माइनस थ्री। तो यहाँ पर आपने देखा लॉजिक लग रहा है minus three minus three minus three का। तो ट्वेल्व से जब हम माइनस थ्री को सेपरेट करेंगे तो आएगा यहाँ पर नाइन, और नाइन का मतलब आई, क्योंकि हमने देखा कि सभी में क्या हो रहा है, माइनस थ्री माइनस थ्री, यानी एक कांस्टेंट नंबर को सेपरेट किया जा रहा है। अब हम देखेंगे इसको, तो देखें थ्री सिक्स इलेवन एटीन, तो देखना तीन से छः पर जाने के लिए प्लस थ्री, छः से ग्यारह पर जाने के लिए प्लस पाँच, ग्यारह से अट्ठारह पर जाने के लिए प्लस सात। तो आपने क्या देखा, देखो तीन पाँच सात, यानी एक बार तीन ऐड हुआ, फिर पाँच, फिर सात, तो आगे क्या ऐड होगा, आगे होगा नाइन ऐड। कितना होगा, नाइन, क्योंकि देखिए ये ऑड नंबर में चल रहे हैं थ्री फाइव सेवन, तो यहाँ पर करेंगे नाइन ऐड, और जब आप एटीन प्लस नाइन करोगे तो आएगा ट्वेंटी सेवन। और देखो जब भी एक बात और यहाँ याद रखें कि जब भी 26 से बड़ा जाए नंबर, जब भी आपका नंबर 26 से बड़ा हो जाए तो आप क्या करें, उस नंबर में से 26 को सब्ट्रैक्ट कर दें। और जब आप 27 में से 26 को सब्ट्रैक्ट करेंगे आएगा 1, तो 1 का मतलब होता है यहाँ पर ए आएगा। क्या आएगा? ए आएगा। क्या आएगा? ए आएगा। क्या आएगा? ए आएगा। आपका क्या आंसर होगा? ए होगा। आशा करता हूं कि आप लोगों को ये सभी एग्जाम्पल समझ में आए होंगे। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन को। देखिए, देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों के सामने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है one two three one two three D E F seven eight nine J K L, और आपको बताना है कि नेक्स्ट नंबर या नेक्स्ट में क्या आएगा, what will next. और नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने लिखा हुआ है एक और, जिसमें दिया गया है X twenty four C three V twenty two E five T twenty G seven, और आपको बताना है what will next, what will next. तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूं तो देखिए नंबर की जगह आप लोग नंबर को ही लिखें वन टू थ्री, डी आता है फोर पर, ई आता है फाइव पर और एफ आता है सिक्स पर। ठीक इसी प्रकार से नंबर को एज it is उतार दें, जे आता है टेन पर, के आता है इलेवन पर और एल आता है आप लोगों का ट्वेल्व पर। तो देखो आपने क्या देखा, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve. तो देखो आपने देखा कि यहाँ पर नंबरिंग चल रही है वन से लेकर एकदम एक कंजुकेटिव नंबर चल रहा है वन टू थ्री फोर फाइव इस प्रकार से। दूसरी बात आप लोगों ने यहाँ पर ये देखा कि पहले नंबर है, फिर वर्ड्स, फिर नंबर और फिर एक वर्ड है। तो देखिए नंबर वर्ड नंबर वर्ड, तो यहाँ पर क्या आएंगे, नंबर आएंगे। नंबर बोले तो बारह तक आपके पास यहाँ पर आई तेरह, चौदह और पंद्रह। तो इस प्रकार से क्या आंसर होगा, थर्टीन, फोर्टीन एंड फिफ्टीन, जो भी होगा ये आप लोगों का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन को। देखिए जब हम इस क्वेश्चन को देखते हैं तो देखो यहाँ पर दिया है एक्स, और आप लोग जानते हैं एक्स का नंबर ही होता है ट्वेंटी फोर, तो इसका मतलब है ये एक पूरा नंबर है, सी का थ्री होता है, V twenty two A five, T twenty और जी सेवन। अब हमें ये देखना है कि कैसे इन्होंने बढ़ाया। तो मैंने आप लोगों को बताया जब भी इस टाइप के क्वेश्चन हो तो आप फर्स्ट का रिलेशन फर्स्ट से ही निकालें। जैसे इसका रिलेशन आप लोग इससे देखें, इसी प्रकार से इसका रिलेशन इससे देखना है, ठीक इसी प्रकार से सेकंड वाले का इससे संबंध देखना है और इसका इससे। तो देखिए यहाँ है एक्स ट्वेंटी फोर और ये है वी ट्वेंटी टू। तो देखो ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी टू पर जाने के लिए माइनस टू करना है, ठीक इसी प्रकार से ट्वेंटी टू से ट्वेंटी पर जाने के लिए क्या करना होगा, माइनस टू। तो आपने देखा यहाँ पर माइनस टू हो रहा है, यहाँ पर, तो आगे भी क्या होगा, माइनस टू ही होगा। तो जब ट्वेंटी में से टू को सेपरेट करेंगे तो कितना आएगा, एट्टीन आएगा। कितना आएगा, एट्टीन। एट्टीन का मतलब होता है आर, और साथ में देखो जो लेटर है उसका नंबर भी लिख रखा है, तो आर एट्टीन लिख देंगे यहाँ पर। अब देखेंगे यहाँ सी से ई पर जाने के लिए प्लस टू, यानी तीन से पाँच पर जाने के लिए प्लस टू, पाँच से सात पर जाने के लिए प्लस टू। तो सात से आगे हमें क्या करना होगा, प्लस टू ही करना होगा। तो सात और दो नौ, नौ का मतलब नाइन, बोले तो सबसे पहले लिखेंगे हम यहाँ पर आई और फिर लिखेंगे नाइन, क्योंकि देखो पहले लेटर को लिखा है फिर नंबर को लिखा है। तो इस प्रकार से क्या आंसर होगा इसका, R eighteen I nine, R eighteen I nine, इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ कि आप सभी लोगों को ये सभी क्वेश्चंस बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। और आप लोगों का जो टाइप चल रहा था capital letter बेस्ड क्वेश्चन, आज की क्लास में पूरी तरीके से कंप्लीट होता है। आप सभी लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कर कर जरूर बताएं। मिलेंगे फिर हम एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए thank you, bye and take care.